जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC CPO 2024 की आपकी जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ को लेकर और साथ ही जो आपका रिजल्ट जो है कब तक आपको यहाँ पे अब देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो आपको बताया दोस्तों, आपकी आंसर की जो है कल यहाँ पे जारी कर दी गई है और यहाँ पर जो है अब जो है दोस्तों आपका जो है सेफ स्कोर यहाँ पे क्या रह सकता है और यहाँ पर जो आपका रिजल्ट जो है कब तक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, कंप्लीट डिटेल आपको इस वीडियो में यहाँ पे मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो का एंड तक जरूर देखें और हाँ दोस्तों, अगर हमारा काम पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो है दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं आपकी जो है लास्ट ईयर कट ऑफ को लेकर। तो इसके लिए जो है आपको पता है दोस्तों लास्ट ईयर जो है 1800 प्लस वैकेंसी आपकी यहाँ पे थी दोस्तों। और इसमें जो है दोस्तों जो कट ऑफ जो है वो आपकी आप सिंपली यहाँ पे देख पाएंगे कि आपकी जो है दोस्तों मेल कैटेगरी को लेकर अगर यहाँ पे बात करें तो आपकी ओबीसी की जो है दोस्तों 132 के अराउंड यहाँ पे कट ऑफ रही थी। और आपकी जो है अनरिजर्व कैटेगरी को लेकर जो है आप सिंपली यहाँ पे देख पाएंगे कि 138 प्लस आपकी कट ऑफ यहाँ पे रही है। और साथ ही जो है दोस्तों एसटी और एससी को लेकर भी जो है आप अपनी कट ऑफ यहाँ पे देख पाएंगे। तो ये जो है दोस्तों बात करें लास्ट ईयर 2023 को लेकर जो आपकी कट ऑफ प्रीलिम्स की यहाँ पे रही है। यहाँ पर जो है दोस्तों अगर बात करें कट ऑफ जो आपकी क्या कुछ यहाँ पे रह सकती है, तो इसके लिए जो आपको बताया दोस्तों तैंतालीस सौ प्लस वैकेंसी जो है लास्ट ईयर से जो है डबल से भी ज़्यादा वैकेंसी आपकी इस बार यहाँ पे रहने वाली है। तो कट ऑफ जो है डेफिनेटली आपकी जो है कम यहाँ पे रहेगी। और ये जो आप सिंपली मान के चल सकते हैं, ये अगर अनरिजर्व कैटेगरी से यहाँ पे बात करें तो आपका स्कोर जो है 130 से प्लस यहाँ पे बन पा रहा है, तो आप अपने आप को सेफ जोन में यहाँ पे मान के चल सकते हैं। बात करें दोस्तों ओबीसी कैटेगरी को लेकर, तो इसके लिए जो है दोस्तों अगर आपका स्कोर जो है 120 से प्लस यहाँ पे बन पा रहा है, आप अपने आप को सेफ जोन में यहाँ पे मान के चल सकते हैं। और इसी प्रकार जो है दोस्तों 5 से 10 नंबर जो है कम मान के चल सकते हैं एससी और एसटी कैटेगरी के लिए। इसके बाद जो है दोस्तों अगर बात करें रिजल्ट जो आपको कब तक यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, तो आपको पता है दोस्तों आपके लास्ट ईयर जो है SSC CPO 2023 में जो है आपका एग्जामिनेशन जो है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन आप यहाँ पे देख पाएंगे कि 3 अक्टूबर से जो है 6 अक्टूबर के बीच जो आपका यहाँ पे कंडक्ट करवाया गया था। और इसका जो है रिजल्ट जो है दोस्तों सिंपली आप यहाँ पे देख पाएंगे कि आपका जो है 25/10/2023 यानी कि जो है दोस्तों विद इन ए मंथ आपका जो है 20 से 25 दिन के अंदर ही जो है आपका रिजल्ट जो है यहाँ पे जारी कर दिया गया। तो यहाँ पर जो है दोस्तों एसएससी जो है सीपीओ एग्जाम का रिजल्ट जो आपका प्रीलिम्स का बहुत जल्द आपका यहाँ पे जारी कर देता है। तो इसके लिए जो है आप मान के चल सकते हैं कि यहाँ पर जो है इसी मंथ में यानी कि जो है दोस्तों जुलाई के एंड में ही जो है आपको जो है आपका रिजल्ट जो है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और ये जो आपका जैसे जारी होगा तो सबसे पहले अपडेट आपको यहाँ पे देंगे। तो चैनल से जरूर जुड़ें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।